कतित शराब घुटाला मामली में गिरफ्तार किये गए दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजरिवाल ने प्रवर्तन निदीशाले की कस्टडी से एक और निर्देश जारी किया है इस बार उन्होंने स्वास्ते मंत्राले को लेकर कुछ निर्देश जारी किये हैं इस मामले में जानकारी देते हुए आम आदमी पार्टी नेता सौरभ भारतवाज ने बताया कि केजरिवाल को ED की हिरासत में रहके भी दिल्ली के लोगों की स्वास्त की चिंता सता रही है उन्होंने बताया कि सियम के जिवाल ने निर्देश दिये हैं कि महला क्लिनिक में आ रही दवाईयों की कमी की समस्या को जल से जल सुलचाया जाए पता नहीं किस मिट्टी से बने हैं कि आज हिरासत में हैं तो भी दिल्ली के लोगों के स्वास्त की चिंता है उन्होंने एक direction मुझे भेजी है कि CM साव ये जानके बेहत व्यत्यत हैं कि दिली के कई अस्पतालों में और महला क्लिनिकों के अंदर दाईयां उपलब्द नहीं कुछ अस्पतालों में महला क्लिनिकों के अंदर जो मुफ्त टेस्ट होते हैं केजरिवाल की और से ये निर्देश ऐसे समय पर जारी किया गया है जब एडी की हिरासत से उनके पहले आदेश पर विवाद खड़ा हो गया है भाजपा के शिकायत के बाद एडी ने जाँच की बात भी कही है इससे पहले जल मंत्री आतिशी ने रविवार को कहा था कि केजरिवाल ने शनिवार को एडी की हिरासत से उन्हें पानी और सीवरेट से समबंदत सारजरिक मुद्धों को हल करने के लिए अपने निर्देशों के साथ एक दास्तावेज भेजा है उन्होंने कहा मुखे मंत्री ने निर्देश दिया है कि गर्मी के महीनों से पहले आपूर्ती को मजबूत करने के लिए पाने की कमी वालेक शेत्रों में परियाप्त संख्या में पानी के टैंकर तैनात किये जाएं उन्होंने बताया कि केजरिवाल ने उन्हें संबंद में मुख्य सचीव और अन्य अधिकारियों को निर्देश जारी करने के निर्देश दिये हैं आतिशी के इस दावे के बाद भाजपा ने आपती जाहर की और कहा कि पता लगाया जाए कि केजरिवाल की गैर मौजूदगी में मुख्य मंत्री कार्याले का इस्तमाल कौन कर रहा है सूत्रों की माने तो ईडी इस बात की जाच करने जा रही है कि मुख्य मंत्री के निर्देश पी एल्मे की विशिश अदालत के उस आदेश के अनुरूप है जो ईडी और केजरिवाल को उनकी हिरासत अबदी के दौरान जारी किया गया था बतादें के अदालत ने केजरिवाल को 28 मार्श तक ईडी की हिरासत में भेशती हुए उनकी पत्नी सुनीता केजरिवाल और नीजी सहायक विभव कुमार को हर दिन शाम 6 बजे से 7 बजे के बीच आदे घंटे मिनने की अनुमत ही दी थी इस अदिकाव 6 आदे घंटे का समय केजरिवाल के वकीलों को उन से मिलने के लिए दिया गया है केजरिवाल को एडी ने 21 मार्श को दिल्ली के कतच शराब घुटाले मामले से जुड़े मनी लॉंडरिंग केस में छाप इमारी के बाद गिरफतार किया था गौर तलब है अरविंद केजरिवाल की गिरफतारी के बाद पाठी के कारे करताओं में खासा गुसा देखनी के लिए मिल रहा है E.D. की कारवाई के दौरान आतिशी ने मीडिया से बाक्चीट करते हुए कहा था कि अर्विंद केजरिवाल दिल्ली के सीम है और रहेंगे जरूरत पड़ी तो वो जेल से सरकार चलाएंगे अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्य मंतरी थे दिल्ली के मुख्य मंतरी है और दिल्ली के मुख्य मंतरी रहेंगे हमने शुरू से सफष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरिवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो उन्हें जेल से सरकार चलाने से प्रोहिबिट कता है उनका कोई कन्विक्षन नहीं हुआ है उनका कोई कन्विक्षन नहीं हुआ है वो ही दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे ये लड़ाई चर्टी रहेंगे ये लड़ाई चर्टी रहेंगे अर्विंद केजरिवान जी दिल्ली के मुख्यमंतरी है और दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे ये बिल्कुल साफ है और ये बिल्कुल स्पष्ट है इस पे कोई दो प्राइन ही अगले